कहते हैं कि संघर्ष, जुनून और समर्पण की भावना जिस व्यक्ति ने अपने अंदर ठान ली, उसे कामयाबी की बुलंदियों पर पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता। जिस देश में झांसी की रानी माता सावित्रीबाई फूले जैसी माताओं ने जन्म लिया हो, आज उसी देश भारत की एक और करिश्माई बेटी के बारे में मैं यह वीडियो लेके आया हूं। इसने इस देश को एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार, ना जाने कितने मेडल भारत की झोली में डाल दिए और देश का नाम विश्व पटल पर रखा। आज मैं रेसलर की दुनिया पर राज करने वाली भारत की महान बेटी, भारत की महान बहादुर बेटी विनेश फोगाट के बारे में ये वीडियो लेके आया हूँ। भारत की बेहतरीन पहलवानों में से एक मानी जाने वाली विनेश फोगाट के पीछे कुश्ती की एक मजबूत विरासत है। तीन बार की ओलंपियन विनेश फोगाट के पास कॉमनवेल्थ गेम्स में तीन स्वर्ण, वर्ल्ड चैंपियंस में दो कांस्य पदक और एशियन गेम्स और एशियन चैंपियनशिप में एक एक स्वर्ण पदक है। वह पेरिस 2024 ओलंपिक के फाइनल में भी पहुंची, लेकिन 100 ग्राम ज़्यादा वेट होने की वजह से स्वर्ण पदक से वे वंचित रह गईं और वेट इन में विफल होने के कारण उन्हें अयोग्य घोषित कर दिया गया। 25 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को जन्मी विनेश फोगाट अपनी चचेरी बहन गीता फोगाट और बबीता फोगाट के नक्शे कदम पर चलती हैं और भारत के सबसे प्रसिद्ध कुश्ती परिवारों में से एक से आती हैं। उन्हें बहुत कम उम्र में उनके चाचा महावीर सिंह फोगाट ने इस खेल से परिचित कराया। जी हाँ, ये वही परिवार है जिस परिवार के ऊपर आमिर खान की एक्टिंग से सजी धजी बेहतरीन मूवी दंगल आप सब लोगों ने देखी होगी।
बस छोरी समझ के ना लड़ियो।
मैं उसी परिवार के, हालांकि जब विनेश फोगाट ने कुश्ती शुरू की थी तो गीता धीरे धीरे खुद को राष्ट्रीय मंच पर स्थापित कर रही थी। यह विनेश फोगाट के चाचा महावीर ही थे जो उनके लिए मार्गदर्शक साबित हुए। उन्होंने इस युवा पहलवान की रुचि इस खेल में लगाई। एक शानदार जूनियर करियर के बाद विनेश ने ग्लासगो में 2014 कॉमनवेल्थ गेम्स में 48 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीतकर अपना पहला बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीता था। इसके बाद विनेश अपने पहले ओलंपिक अनुभव की ओर आगे बढ़ रही थी। विनेश ने इस्तांबुल में अपना ओलंपिक क्वालिफाइड इवेंट जीतकर रियो 2016 के लिए अपना स्थान पक्का कर लिया और वह ओलंपिक खेलों में पहले आत्मविश्वास से लबरेज थी।
लेकिन क्वार्टर फाइनल में पहुँचने के बाद विनेश का 21 साल की उम्र में अपने देश के लिए पदक जीतने का सपना टूट गया। अंतिम आठ में पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की सुन यानाना का सामना करते हुए मैच के दौरान उनका दाहिना घुटना उखड़ गया। इसके बाद इस भारतीय पहलवान को बहते हुए आंसुओं के साथ मैट से बाहर ले जाया गया। उस समय विनेश का दर्द बिल्कुल साफ नज़र आ रहा था और उनकी पदक की संभावनाएँ उनकी आंखों में चमक रही थीं, जो पूरी नहीं हो सकीं। लेकिन यह पहली बार नहीं था जब विनेश वापसी करते हुए सफलता के शिखर पर पहुंची। गोल्ड कोस्ट में 2000 कॉमनवेल्थ गेम्स और जकार्ता एशियन गेम्स दोनों में स्वर्ण पदक उनके शीर्ष पर वापसी करने के दृढ़ संकल्प का प्रमाण है। इसके बाद भारतीय पहलवान ने 2019 सीजन में तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में जाने का फैसला किया। विनेश फोगाट के प्रदर्शन पर इस बदलाव का कोई खास असर देखने को नहीं मिला। उन्होंने नूर सुल्तान में वर्ल्ड चैंपियनशिप में पहला कांस्य पदक जीतने से पहले एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता था। वहां उनके प्रदर्शन ने टोक्यो 2020 के लिए उनकी जगह पक्की कर दी। टोक्यो ओलंपिक से पहले विनेश फोगाट ज़बरदस्त फॉर्म में थीं। वह पूरे साल अजय रहीं और एशियन चैंपियनशिप में अपना पहला स्वर्ण भी जीता। टोक्यो 2020 में महिलाओं के तिरपन किलो भार वर्ग में पहली वरीयता प्राप्त विनेश फोगाट ने स्वीडन की सोफिया मैटसन पर जीत के साथ शुरुआत की, लेकिन बेलारूस की वेनेसा कलांदिचकासा के खिलाफ अपना अगला मुकाबला बाहर हो गईं। विनेश ने बाद में खुलासा किया कि टोक्यो 2020 के दौरान वह सबसे अच्छी शारीरिक और मानसिक स्थिति में नहीं थी और इसके तुरंत बाद उनकी कोहनी की सर्जरी हुई। विनेश फोगाट ने 2022 में मैट पर वापस ऑल बेलग्रेड में वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 में कांस्य पदक और बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक के साथ सफलता हासिल की। उन्होंने उस वर्ष BBC Indian sports women of the year का पुरस्कार भी जीता। फोगाट को हांगझोउ में एशियन गेम्स 2023 के लिए भारतीय टीम में भी नामित किया गया था, लेकिन चोट के कारण वह प्रतियोगिता में हिस्सा नहीं ले सकी। जब विनेश फोगाट चोटों से जूझ रही थी, उस समय 2023 विश्व चैंपियनशिप और एशियन गेम्स में सफल अभियानों के दम पर अंतिम पंघाल महिलाओं के तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में भारत की शीर्ष पहलवान बनकर उभरी।
अंतिम में भी इसी श्रेणी में भारत के लिए कोटा हासिल किया। हालांकि विनेश ने 50 किलोग्राम वर्ग के लिए वजन कम करने के बाद पेरिस 2024 में लगातार अपने तीसरे ओलंपिक में हिस्सा लिया। उन्होंने एशियन रेसलिंग ओलंपिक क्वालिफाइड में 50 किलोग्राम भार वर्ग में भारत के लिए ओलंपिक कोटा हासिल किया। उन्होंने पेरिस 2024 में बिना वरीयता के प्रवेश किया, लेकिन अपने करियर की तीन सबसे बड़ी जीत हासिल करने के बाद फाइनल के लिए क्वालिफाई कर दिया। विनेश ने शुरुआती दौर में शीर्ष वरीयता प्राप्त टोक्यो 2020 चैंपियन जापान की यूई सुआकी को हराया। उन्होंने सेमीफाइनल में क्यूबा की मौजूदा Pan America Games champion, quarter final में यूक्रेन की पूर्व यूरोपियन चैंपियन ओक्साना लिवाच को हराया। हालांकि ओलंपिक में कुश्ती के फाइनल में प्रतिस्पर्धा करने वाली पहली भारतीय महिला बनने के लिए तैयार विनेश का सपना टूट गया। यूएस की सारा हिल्डेब्रांट के खिलाफ स्वर्ण पदक मुकाबले की सुबह वजन बढ़ने के कारण उन्हें इस मुकाबले के लिए अयोग्य घोषित कर दिया गया। यह वीडियो उन विशेष रूप से परिवारों के लिए है जो अपनी बेटियों को ये समझते हैं कि बेटी पराया घर चली जाएगी, इससे हमारे वंश का और हमारे परिवार के गौरव का कुछ नहीं हो सकता। मैं ऐसे परिवारों को ये बता देना चाहता हूँ कि बेटियाँ भी उतनी ही सक्षम हैं, उतनी ही काबिल हैं, और मैं तो ये कहूँगा बेटी बेटों से ज़्यादा काबिल और मजबूत है, जो आपको और आपके परिवार को अगर आपका साथ मिल गया तो एक दिन आपके परिवार का सितारा बुलंद कर देंगी। इन महान बेटियों को जो हमारे भारत में जन्म लेती हैं। अंतिम दो लाइनों के साथ मैं अपना ये वीडियो समाप्त करता हूँ। मैं नारी हूँ, मैं क्रांतिकारी चिंगारी हूँ, मैं लक्ष्मीबाई हूँ, जो मौके पे आ जाए तो मैं सावित्रीबाई फूले भी हूँ, मैं इंदिरा गांधी हूँ, मैं कल्पना चावला हूँ। जय भीम, जय भारत।